हो गया बाबू? और आप लोग जितने लोग को यहाँ क्वेश्चन जो रहता है बाबू, जब क्वेश्चन दिया जाए, जब आपके पास क्वेश्चन बांटने वाला रहे, शांति से हाथ उठा दीजिएगा, उसको खुद से आसानी हो जाएगा। बेवकूफ़ है सब ना, छोड़ देंगे हम मटेरियल बांटना, शांत हो जाओगे। एप्लीकेशन में पीडीएफ डाल के छोड़ दिया जाता है। पीडीएफ सेक्शन कह देंगे, एप्लीकेशन से डाउनलोड करके रख लो, शांत हो जाओगे। हमको क्या जाता है, एप्लीकेशन पे जो पीडीएफ रहता है वैसे ही वो फ्री रहता है। सब लोग एप्लीकेशन डाउनलोड करो और पीडीएफ को डाल देंगे फ्री सेक्शन में और कह देंगे जाइए फोटोकॉपी करा के कर लीजिएगा, हमारा खर्चो बच जाएगा। पूरा का पूरा घोंचू है सब यहाँ शांति से बैठे रहा, सबको मिल जाता है, लेकिन ना नौटंकी करेगा सब। आप लोग को बाबू लाइव वाले सारे लोग टेस्ट में हम आपको मुगल से कहाँ तक है, मुगल का टेस्ट है, बाबर से लेकर अकबर, और दूसरा एक तो सूर्यवंश। हाँ सूर्यवंश भी है। लाइव वाले लोग आज टेस्ट है आप लोग का। यहाँ पर मुगल वंश में बाबर से लेकर कहाँ तक, अकबर तक, और दूसरा कौन सा है, सूर्यवंश। इसमें कितने क्वेश्चन है, 126 क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन है, 126 क्वेश्चन है। लाइव वाले आप लोग इतना लेट इसलिए हुआ कि गधा गधा बैठल है सब पटना में चलाता है सब। क्वेश्चन बांटोगे ना इन सबको तो ऐसे लूटता है सब, देहात में जिस तरह करता है सब दिखा देता है ऐसे कितना सीख के आए हैं घरे से। गधों को कहना चाहिए कि भाई हाथ नॉर्मली आराम से हाथ उठाए रहो भाई, इतना ऊपर ना थक गया तो इतनो कर ले, बकलोल कहीं का। उसको ऐसे नोच देगा, गिनती के हिसाब से आएगा क्वेश्चन जितने अटेंड रहते हैं, फाड़ फूर के रद्द कर देगा। कोनो को तीन गो एक्स्ट्रा आ गया ना तो तब तक वो नहीं देगा जब तक कोनो मांगेगा नहीं, रख ले रहेगा। दे दो। इसीलिए लेट हो गया। क्या करोगे बाबू, आप सबसे विकसित राज्य में हमारा कोचिंग है, दुनिया का सबसे विकसित राज्य में हमारा कोचिंग बिहार में। यहाँ सबको अपने आप को, सब अपने आप को एकदम साइंटिस्ट समझेगा। आपको सबसे कम आपस में कोऑपरेट करने वाला व्यवस्था यहाँ है। यहाँ पर हम एक बार देखे थे साईं मंदिर पे प्रसादी बट रहा था, जिस जो उस जगह से गुजर रहा था ले ले, अब बाद में देख रहा है कौन सी बट रहा है प्रसादी है तो छोड़ो के, मतलब मेंटेलिटी देख रहे हो, फ्री में ना ले लो, बाद में हमारे काम लायक ना है तो ठीक है, बेचारा मंदिर है, मंदिर में प्रसादी ऐसी बटते रहता है, उस दिन कुछ प्रसाद का चढ़ावा चढ़ा होगा फेंक दो यहाँ पर, इसलिए लेट हो गया। <laughs> तो हम लोग अभी कहाँ रहते हैं, दुनिया के सबसे विकसित अमेरिका सिंगापुर, कोरिया, लंदन, सब तो बिहार से बहुत पीछे है, कुछ नहीं है ये सब यहाँ। बिहार का कचड़ा भी लंदन से खूबसूरत है। खुश? देखो बाबू, ये क्वेश्चन का डिस्कशन में थोड़ा सा लेट हो जाएगा, इसलिए आप सब लोग इसको इत्मीनान से घर पे बनाइएगा। कल हम आपसे जितने लोग का बन गया, अच्छी बात है, कोशिश कीजिएगा जितना बनता है अपने से मार्किंग करें, एक्स्ट्रा नंबर खुद को ना दे। रीजन क्या है, इतने लड़कों के बीच में नहीं हो सकता है जब तक आप खुद से ईमानदारी नहीं करेंगे। कल हम आपसे पूछते चलेंगे कि फ़र्स्ट पेज पर कितने क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, सेकंड पेज पे, और ऐसे करके एक एक करके हर क्वेश्चन का हम बताते जाएँगे। सारा डिस्कशन तो कराएँगे नहीं। रीजन क्या है कि आपको टेस्ट सीरीज़ तो है नहीं, आपको तो टॉपिक पढ़ाया जा चुका है, लाइव वाले सारे लोग को भी क्या है पूरा का पूरा पढ़ाया जा चुका है। हाँ, खूब से खूब दस बारह क्वेश्चन में दिक्कत आएगा। हाँ, कुछ में मिस्टेक हो गया होगा टाइपिंग का, ये सब वो एक नॉर्मल चीज़ है, वो स्वाभाविक है, ह्यूमन एरर स्वाभाविक है। लेकिन आपको अगर इसमें से 90 परसेंट से कम क्वेश्चन आ रहा है और आप पढ़ चुके हैं तो ये आपके लिए ये इस बात का संदेश है कि आपका रिज़ल्ट नहीं होगा। 90 परसेंट से कम आए, हाँ आपने नहीं पढ़ा है तो जैसे बबनी बोलती हम पढ़बे नहीं किए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो नहीं किया है, जो क्लास किया है उसकी बात करें, 90 परसेंट से कम आएगा मतलब आप रिज़ल्ट नहीं होगा। और आप क्वेश्चन भी देखेंगे तो उसी सीक्वेंस में दिया गया है जिस सीक्वेंस में आपकी पढ़ाई हुई है। ऐसा नहीं है ट्रेंड में टेस्ट लेना है दे देगा क्वेश्चन यहाँ पे। जिस तरह से टॉपिक को पढ़ाया गया धीरे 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 करके, उसी तरह से टेस्ट भी है। अगर आपको टॉपिक रिवाइज करने का टाइम नहीं है तो हफ़्ता में क्या कीजिएगा, एक बार रीडिंग लगा दीजिएगा इसको और उसके बाद से क्वेश्चन बना दीजिएगा। इससे ज़्यादा कुछ नहीं आपको मेहनत करने का। इतना नहीं कर सकते हैं तो बोरिया बिस्तर समेटिएगा, मीठापुर से बस स्टैंड जा चुका है उधर, एगो बस पकड़िएगा, गाँव में चल जाइएगा। आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पे। आप लोग को बाबू हम शाहजहां पढ़ा दिए थे, आज शाहजहां शाहजहां का टॉपिक को आगे बढ़ाना है। समझ में आ गया? सर, सर पीडीएफ इंग्लिश में मिलेगा। ए, एक इंग्लिश कन्वर्टर आता है सीधे, इधर दबा उधर से इंग्लिश कर देता है। कुछ नहीं हो रहा है तो सिम कॉपी करके गूगल कन्वर्टर से मार के देखो। हाँ, तो सुधरवा के कैसे भी करो, उसमें सीबीएसई वाला है सब। कितनों बोलते हैं सीबीएसई वालों को, लेकिन एडमिशन लेता है सब। <laughs> एक चीज़ हम देखें, सीबीएसई वालों को कुछ भी बोल दो लेकिन पढ़ता ज़रूर है सब। और लड़की सबको तो खैर हम बोलते भी नहीं है कभी, लेकिन लड़की लड़की सब अंदर अंदर कोच जाती है सब, हमारे को तो खाली बोलते रहते हैं सही में बहुत अंदर। अरे इन सबको फोर्टी सेवन देंगे तो मार देगी सब। <laughs> मार दे सोचा गए लोग काम से। हाँ, इसीलिए नहीं मेटल डिटेक्टर लगा के रखना पड़ेगा यहाँ। लेकिन सब पढ़ती है सब। रीजन समझिए, लोग कहते हैं ना खान सर लड़कियों को बोलते रहते हैं, यार अपना अपना नज़रिया है, जिसे आप लड़कियाँ करें वो हमारी बहन है सब, और भाई बहन का झगड़ा कभी खत्म नहीं होगा।
इसलिए जब तक ये पृथ्वी है, भाई बहन का झगड़ा कभी खत्म नहीं हो सकता। नज़रिया है, कोई स्टूडेंट समझता है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? लड़ाई झगड़ा चलते रहता है। किसी दिन इससे भी ट्राई करते हैं लड़ाई। भाई बहन में तो ये भी चल सकता है। आगे आते हैं शाहजहां के बारे में, चलिए ध्यान से। शाहजहां के बारे में इससे पहले टॉपिक में समझा दिए थे। कुछ ऐसे शाहजहां के बारे, जैसे मान के चलिए, सपोज़ कीजिए बाबू, देखिए, शाहजहां के बारे में पढ़ना है, शाहजहां। ये बताओ, जैसे आप लोग भूल जाते हैं, आप लोग भूल जाते हैं, और हम लोग यहाँ पढ़ाने आते हैं तो काहे नहीं भूलते? रीजन समझिए, आप सीधे उठा लेते हैं शाहजहां पढ़ना है। जैसे हम आपसे कहते हैं कि चलो मुगल वंश पढ़ाओ, आप पढ़ा पाएँगे? आप मुगल में क्या करेंगे? पार्ट बाई पार्ट करेंगे, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। तो ऐसे ही पार्ट बाई पार्ट आपको किसमें करना पड़ेगा? शाहजहां में। किसमें? शाहजहां। हर टॉपिक को पार्ट बाई, देखिए कैसे टॉप पार्ट बाई, जैसे ये हो गया शाहजहां, तो इसका सबसे पहले क्या करना है? स्टार्टिंग। स्टार्टिंग में माई बाप कौन कौन सी थे यहाँ पर, यही सब वहाँ पे, ये क्या क्या काम किया। उसके बाद से कहीं ना कहीं क्या हो गया, लड़ाई किया होगा, यानी युद्ध या विजय अभियान चलाया होगा, यही ना हुआ होगा। या फिर ये कोई ना कोई क्या किया होगा, सुधार किया होगा, क्या किया होगा, सुधार किया होगा, इसमें किला उला जो भी बनाया होगा यहाँ पर। उसके बाद से कुछ जो एंडिंग टॉपिक करना है, शांत कर दीजिए, एंड कर दीजिए, मार डालिए, ये यही किया होगा। लेकिन वही अगर अकबर के बारे में रहता तो हम पहले पढ़े अकबर के बारे में, तो उसमें सुधारेंगे। हाँ, अकबर का प्रारंभिक जीवन, अकबर का युद्ध अभियान, अकबर के सामाजिक सुधार, अकबर के नौ रत्न, ऐसे टॉपिक बाय टॉपिक। तो दिमाग में आपको क्या रहना चाहिए, एक फिक्स खाका रहना चाहिए। हमको स्टार्ट कहाँ से करना है। साउंड डबल आ रहा है जी, हमको क्या करना है, एक खाका तैयार करके रखना है। चलिए स्टार्टिंग में देखते हैं किसके बारे में, शाहजहां के बारे में। बताइए भाई, शाहजहां का जन्म किसके गर्भ से हुआ था? जगत गोसाई। किसके? जगत, जगत गोसाई। जगत गोसाई। जगत गोसाई ने क्या कर लिया था? सुसाइड कर लिया, जहांगीर के नीतियों के आगे जगत गोसाई ने सुसाइड कर लिया था। आप बताइए, शाहजहां के बचपन का नाम क्या था? खुर्रम। बचपन का नाम खुर्रम। इसे कौन सी ज़िम्मेदारी दी गई थी जीतने के लिए? दक्षिण, दक्षिण भारत जीतने की ज़िम्मेदारी किसने दिया था? जहांगीर ने। इसके बाबूजी जहांगीर ने। इसने दक्षिण भारत जीत लिया तो खुर्रम से नाम क्या हो गया? शाहजहां। खुर्रम से नाम शाहजहां। इसका विवाह किससे हुआ था? अर्जुमंद बानो बेगम। किससे हुआ था? अर्जुमंद बानो बेगम। विवाह किससे हुआ? अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम, बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम। इसी को क्या कहा जाता है? मुमताज़। इसके क्या कहा जाता है? मुमताज़। मुमताज़ कहा जाता है। 1600 कब हुआ था? बारह में। 1612 में अर्जुमंद बानो बेगम से। ये किसकी पुत्री थी? आसफ खान की। भतीजी किसकी लगेगी? नूर जहां की। पढ़ा दिया ना, नूर जहां की। रिवाइज के तौर पे बता रहे हैं। यहाँ पे मुमताज़ नाम था। मुमताज़, देखिए, मरियम उज्जबानी उपाधि अकबर ने किसे दिया? अपनी, हाँ, मरियम उज्जमानी की उपाधि किसे दिया? जोधा। जोधाबाई का नाम क्या था? हरका। तो भैया ये भी इसको क्या करेंगे? उपाधि देंगे। किसको? उपाधि देंगे। किसको? मुमताज़ को। तो इन्होंने मुमताज़ को दिया मलिकाए उज्जबानी। देखिए, मलिक किसकी उपाधि दिया? मलिकाए उज्जबानी। और उसने क्या, कौन सा उपाधि दिया? मरियम उज्जबानी। और इसने क्या दे दिया? मलिकाए उज्जबानी। समझिए ध्यान से, अकबर ने अपनी पत्नी को कौन सा उपाधि दिया? अकबर का बेटा जहांगीर। जहांगीर ने अपनी पत्नी को नूर जहाँ, मेहरुन्निसा से नूर जहाँ, जहांगीर का बेटा शाहजहां, अपनी पत्नी को दो उपाधि, एक मुमताज़ और दूसरा मलिकाए जमानी। क्या जी? मलिकाए जमान। बाबर ने अपनी पत्नी को उपाधि दिया? नहीं, उनको समय नहीं मिला मार काट में। <laughs> हुमायूं ने अपनी पत्नी को उपाधि दिया, उसको कोई खास मतलब नहीं मिला, बेचारा निष्कासित जीवन जीते में रह गया। किसी को कोई दिक्कत? तो बताइए, मरियम उज्जमानी उपाधि किसने दिया? अकबर। और मलिकाए उज्जमानी उपाधि किसने? शाहजहां की पत्नी को कौन सी उपाधि मिली? हाँ, मलिकाए उज्जमानी, मलिकाए उज्जमानी। किसी को दिक्कत? ब्याह शादी हो गया, बाल बच्चे होंगे, इसके टोटल कितने बच्चे हुए हैं? हाँ, चौदह को में कितना ज़िंदा रहा? कितने बच्चे हुए हैं? बचा कै गो? सात गो बचा। अब इसे जरा फिफ्टी फिफ्टी कर दिया। सात गो में से इसके चार गो बेटा और तीन गो बेटी। चार गो बेटा, तीन गो बेटा में से दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और मुराद। कितना बेटा? चार। चारों पूछिए बहु, याद रखिए नाम। चलिए बोलिए, दारा शिकोह, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और मुराद। मुराद शाह नाम है तो शाह मने तो राजा मुरादे बोलिए ना, अपने इतना नाम है इन सब में। तो ये सब क्या था सब? बेटा। क्या था? बेटा। कौन कौन बेटा? अरे अरे बैल कहीं का एगो लिख रहा है सर, उसके चौदह सौ बेटा हुए सर। <laughs> चौदह सौ, वाह अरे भाई वाह, चौदह गो ने थे सब, चौदह सौ कैसे होगा रे? कौन चीज़ तोरा मुर्गी समझ ले क्या कि अंडा देते रहे? <laughs> चौदह सौ दे रहे, मुर्गी ना देगी ओकरा। हाँ।
<laughs> चलो ध्यान से फ़ोटो स्टेट कराना पड़ेगा। दारा सिको शाहशुजा औरंगज़ेब और मुराद। दारा सिको शाहशुजा औरंगज़ेब और मुराद। बेटी कितनी थी? जहानारा। जहानारा। जहान आरा जहान आरा और रोशन आरा। रोशन आरा और गौहन आरा। गौहन आरा। सब आरा है यहाँ पे जी। ये जहानारा, रोशन आरा और गौहन आरा। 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 बेटा क्या गो? चार। दारा सिको शाहशुजा और औरंगज़ेब और मुराद। किसी को कोई दिक्कत? इसमें बेटा में सबसे ज़्यादा औरंगज़ेब मानता था किसको? दारा सिंह। और बेटी में मानता था जहानारा। जहानारा मुगल वंश की एकमात्र महिला थी जो जीवन भर कुंवारी रह गई। मेरा जीवन कोरा कागज़ कोरा ही रह गया। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? <laughs> समझ आ गया? इधर उधर फ़सल नहीं थी ये। बेचारा, एक जीवन बेचारी का टेडी बियर के साथ बीत गया। <laughs> किसका? जहानारा। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। जहानारा एक बहुत ही विद्वान महिला थी। इसने कई पुस्तकों की भी रचना में सहयोग किया है। जहानारा जो थी, जब उत्तराधिकारी का लड़ाई चल रहा था कि इन चारों बेटों में से राजा कौन बनेगा तो जहानारा ने किसका साथ दिया था? औरंगज़ेब का। किसका साथ दिया था? औरंगज़ेब। किसका साथ दिया? औरंगज़ेब। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। बेटा कौन कौन? दारा सिको, शाहशुजा, औरंगज़ेब, मुराद। बेटी जहानारा, रोशन आरा और हाँ? आगे बढ़े। आगे किसी को कोई दिक्कत नहीं है? चलिए अब इसके बाद आगे समझते हैं। इसके सब जितने बेटा थे सब यहाँ पर, इन सबको अलग अलग क्षेत्र दिया गया था। एगो को गुजरात दिया गया था, एगो को बंगाल दिया गया, एगो को औरंगज़ेब को दक्षिण भारत दिया गया, ये सब चीज़ चल रहा था। और बीच में दिल्ली से शासन कौन कर रहा था बाबू? दिल्ली से शासन कर रहा था खुद शाहजहां। कौन कर रहा था? शाहजहां। अभी थोड़ी मरा है, अभी शाहजहां शासन कर रहा था। शाहजहां के शासन काल में कई बार छोटे बड़े युद्धों को भी सामना करना पड़ गया था। शाहजहां जो था, शाहजहां का एक बार पुर्तगालियों से भी क्या हो गया? युद्ध हो गया, झड़प हुआ। तो शाहजहां का एक विद्रोह किसके साथ हुआ? पुर्तगालियों के साथ। यहाँ पे लिख देते हैं, युद्ध में पहला किसके साथ हो गया भैया? पुर्तगाली के साथ। पुर्तगालियों के साथ। और किसके साथ हुआ? हरगोविंद के साथ। किसके साथ? सिख गुरु हरगोविंद। हर गोविंद के साथ हो गया। सिख गुरु हरगोविंद के साथ विद्रोह हुआ। जुझार सिंह, किसके साथ? जुझार सिंह। जुझार सिंह एक बुंदेल शासक थे। क्या थे? बुंदेल। बुंदेला थे, बुंदेला शासक। तो जुझार सिंह बुंदेला से भी क्या हो गया? विवाद हो गया, विद्रोह कर दिया। जुझार सिंह ने क्या कर दिया? विद्रोह किया। जुझार सिंह ने विद्रोह किया, लेकिन अंततः जुझार सिंह के विद्रोह को क्या कर दिया गया? दबा दिया गया।
क्या किया गया? दबा दिया गया। इनके समय अफगान में भी विद्रोह हुआ। कहाँ हुआ? अफगान में। खान ए जहां लोदी। खान ए जहां, खान ए जहां लोदी। लोदी कहाँ के थे सब? अफगान थे। खान ए जहां लोदी। लेकिन खान ए जहां लोदी के विद्रोह को शाहजहां ने क्या कर दिया? दबा दिया। शाहजहां ने क्या कर दिया? दबा दिया। लेकिन अंततः अफगान किसके हाथ से निकल गया था? शाहजहां के हाथ से निकल गया। दक्षिण भारत जीतने की ज़िम्मेदारी इसने किसके दे दी थी? औरंगज़ेब को। दक्षिण भारत जीतने की ज़िम्मेदारी किसे दी थी? औरंगज़ेब को दे दी गई थी। किसे दे दी गई थी? औरंगज़ेब को। ये इसके समय प्रमुख क्या हुए थे? विद्रोह या युद्ध हुए थे सब। इसने किसके साथ झड़प हो गई थी? पुर्तगाली के साथ। और सिख गुरु हरिगोविंद के साथ। जुझार सिंह बुंदेला ने विद्रोह किया, किंतु उसके विद्रोह को दबा दिया। क्या कर दिया गया? दबा दिया। खान जहां लोधी अफगान से विद्रोह किए, लेकिन अंततः उनके विद्रोह को दबा दिया। लेकिन इस विद्रोह को दबाने का कुछ खास फ़ायदा नहीं हुआ। अंततः क्या आज़ाद हो गया? अफगान मुगल सेना से क्या हो गया? स्वतंत्र हो गया। किसी को कोई दिक्कत नहीं। दक्षिण भारत में अभियान किसने किसको दे दिया गया? औरंगज़ेब। किसे दिया गया? औरंगज़ेब। इसने कई सारे सुधार किए थे। क्या किए थे? सुधार। सुधार के बारे में देख लेते हैं। इसके कई सारे सुधार हुए। इसको एक्चुअली ये जो था स्थापत्य कला में, किसमें था? स्थापत्य कला। स्थापत्य कला को क्या कहा जाता है? वास्तुकला। क्या कहा जाता है? वास्तुकला। स्थापत्य कला या वास्तुकला। इसने कई सारे वास्तुकला का निर्माण किया। इसने अपनी पत्नी मुमताज़ के याद में जो उसकी मृत्यु हो गई थी तो क्या बनवाया था? ताजमहल। आगरा में क्या बनवाया? ताजमहल। आगरा में ताजमहल। तो दो चीज़ बनवाया आगरा में। एक तो बनवाया ताजमहल। क्या बनाया? ताजमहल। और आगरा का किला पहले से था। आगरा का किला पहले से था। तो उसमें क्या बनवाया? मोती मस्जिद। क्या बनवाया? मोती मस्जिद। मोती मस्जिद। क्या बनवाया? मोती मस्जिद। किसी को कोई दिक्कत? क्या बनवाया था? मोती मस्जिद बनवाया। राजधानी आगरा से कहाँ लाया? आगरा से राजधानी दिल्ली लेके आया। किसी को कोई दिक्कत? आगरा से राजधानी दिल्ली। दिल्ली में इसने क्या बनवाया? लाल किला। दिल्ली में लाल किला बनवाया। उसी के ठीक सामने जामा मस्जिद। जामा मस्जिद। मस्जिद गलती लिखा जा रहा है जी। जामा मस्जिद। जामा मस्जिद। दिल्ली में इसने क्या बनवाया? जामा मस्जिद। और कुछ बनवाया है? लाल किला के अंदर क्या था? दीवाने आम, दीवाने खास। इस लाल किला में दो गेट, दो हॉल थे। दीवाने आम, दीवान ए आम और दीवान ए खास। आम में नॉर्मल बातचीत और दीवान ए खास में खास बातचीत होती थी। दीवाने आम और दीवाने खास में बातचीत। इसमें कौन सा सिंहासन लगा था? मयूर सिंहासन। कौन सा सिंहासन? मयूर सिंहासन। मयूर सिंहासन। मयूर सिंहासन में कौन सा हीरा था? कोहिनूर हीरा। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला पहला राजा शाहजहां। कौन था? शाहजहां। इसने लाहौर में शीश महल बनाया था। कहाँ बनाया था? लाहौर में शीश महल। शीश महल। लाहौर में क्या बनवाया? शीश महल। हालाँकि जहांगीर जो था, इसका क्या था? बाप। शाहजहां का बाप कौन था? जहांगीर। उसने शालीमार बाग बनवाया था कहाँ पर? कश्मीर में। शालीमार बाग जहांगीर ने कहाँ बनवाया था? कश्मीर। इसने लाहौर में क्या बनवाया? शीश महल। क्या बनवाया? शीश महल। किसी को कोई दिक्कत नहीं। लाहौर में क्या बनवाया था? शीश महल। इसके ये सब क्या चीज़ थे? स्थापत्य कला में इस ये सब कल पढ़ा दिए थे कि नहीं पढ़ा दिए थे जी? पढ़ा दिए थे ये सब कल कल ही पढ़ा दिए थे। शीश महल याद रखिए, कहाँ है? लाहौर में। शीश महल कहाँ है? लाहौर में। आगे बढ़ जाए, किसी को कोई दिक्कत? कोहिनूर हीरा हाँ कोहिनूर हीरा था उसमें। आगे बढ़े। इसने कई सारे क्या किए थे? सुधार भी किए थे। सुधार में अकबर ने जो इलाही संवत बनाया था, कौन सा संवत? इलाही संवत। इलाही संवत से वापस इसने क्या कर दिया? हिजरी संवत। कौन सा संवत लाया? हिजरी। अकबर ने दो व्यवस्था चालू किया था, तुलादान। क्या था? तुलादान। तुलादान व्यवस्था। इसको इसने क्या कर दिया? समाप्त। झरोखा दर्शन। झरोखा दर्शन। इसको भी इसने क्या कर दिया? समाप्त। हालाँकि बाद में धीरे धीरे ये फिर से चालू हो गया था, लेकिन अंततः इसे समाप्त किसने किया था? औरंगज़ेब। इसे समाप्त अंततः किसने किया था? औरंगज़ेब। देखिए, तुलादान अकबर ने चालू किया था। क्या चालू किया था? अकबर। शाहजहां ने क्या कर दिया? समाप्त कर। तुलादान में क्या था? एक तराजू की ओर अकबर बैठ जाता था और दूसरे तराजू में सोना, चांदी, धन दौलत रखे जाते थे। जब दोनों बराबर हो जाता था तो ये जो धन दौलत गरीबों में बांट दिया जाता था। तो ये तो ठीक ठाक व्यवस्था था भाई, तुलादान व्यवस्था। ऐसा मोदी जी भी करे तो बहुत अच्छी बात है। <laughs> तो अमित शाह करे तो ज़्यादा सही है। <laughs> है कि नहीं? तो ऐसा तुलादान व्यवस्था सही था कि नहीं था? झरोखा दर्शन की बात करते हैं, ध्यान से समझिए। झरोखा दर्शन क्या था कि राजा आज भी सब लोग झरोखा दर्शन करते हैं। नाम है, बालकनी में कितने लोग टहलते हैं? बालकनी में ये सब काम बचल तो नहीं क्या बालकनी में टहल नज़ारा मारता होगा लोग इधर उधर। तो बालकनी में टहलना क्या कहलाता है? झरोखा दर्शन। क्या कहलाता है? झरोखा दर्शन। मौसम होगा क्या जी? ले एकरा देखो। अरे भाई, सबसे खतरनाक हमारे पास विद्यार्थी आता है। हम पूछ रहे हैं, बालकनी में टहलता है कि नहीं? तो ये कह रहा है कि सर, बालकनी क्या होता है? <laughs> छज्जा समझता है। घर में जो रेलिंग होता है बाहर वाह, उसको क्या करता है? <laughs> बालकनी का। कौन चीज़ कहता है तुम लोग? छज्जा। <laughs> देखो, छज्जा दूसरा चीज़ होता है। छज्जा पर आप सुनिए ध्यान से, छज्जा मेन घर का हिस्सा नहीं होता है, उसको रेलिंग हेल के और उन्हें उतरना पड़ता है। समझ आ गया कि नहीं? वो होता है छज्जा। और पहले ये छज्जा होता था, अभी क्या है, छजवा को घर में मिला दिया जाता है। और जहाँ छजवा खत्म होता है ना, वहाँ स्टील का एगो रेलिंग लगा दिया जाता है। हुए कोनो जाएगा, इसे टेक लेगा, फ़ोन पे बतियाएगा, हाँ घर में कोई नहीं है। <laughs> छज्जा, बताओ यार, कौन टीचर छज्जा बालकनी रेलिंग पढ़ाएगा? समझिए ध्यान से। तो ये पहले हुमायूं ने इस व्यवस्था को चालू किया था, जिसे झरोखा दर्शन कहते हैं। हुमायूं अपनी बालकनी में आ जाता था। अभी भी देखिए, शाहरुख खान का जब बर्थडे होता है, अरे हुमायूं ने चालू किया था, बाद में वो बंद हो गया। जहांगीर उसके बाद चालू व्यवस्थित ढंग से किसने किया था? अकबर। हुमायूं कभी कभी शाहरुख खान का बर्थडे देखिएगा तो अपने घर पे आ जाएगा ऊपर बालकनी में, अक्षय कुमार, शाहरुख खान, हाय ऐसे आज हमारा बर्थडे है, थोड़ा और बुढ़ा गए हम, ऐसे करके। तो यही था झरोखा दर्शन। हुमायूं कहाँ आता था? बालकनी में। सबको कहता था अस्सलाम वालेकुम, ऐसे करते रहा। किसी को कोई तकलीफ़ तो कहते राधा साहब बकरी गायब हो गई हमार। <laughs> है बकरी खोज दे। कौन का राजा साहब हम मेहरारू नैहर गए तीन महीना से। <laughs> ओकरा हमरा चिंते ना है, तीन महीना से नैहर में बैठल। तो हुमायूं कहता था पता करो ने पहिलका के पास होगी जो ना। तो बालकनी में खड़ा होके जनता के लिए न्याय करने की व्यवस्था हुमायूं ने चालू किया। बट अकबर के समय यह व्यवस्था डेली होने लगी, जिसे क्या कहा गया? झरोखा दर्शन। डेली अकबर और जोधाबाई, लड़कियों को ये सब चीज़ें अच्छा लगता है, बालकनी में घूमेगी सब, पानी बरसेगा तो ओ my God, एगो बिजली गिर जाएगा चल जाएगी हमें, ओ my God, उनका दुनिया अलग होता है। हम तो उन सबको बॉटनी में रखते हैं, जूलॉजी में से हटा के जीवाणु के बगल में थैलोफाइटा में डालते थे। तो आ, जो लड़की से घुसिया रही है सब, क्या करेगी से घुसिया के? समझिए ध्यान से। तो अकबर जो था जोधाबाई के साथ आता था, अब बालकनी में क्या करता था? झरोखा दर्शन। क्या करता था? झरोखा दर्शन, और लोगों की शिकायतों को सुनता था। जबकि अकबर के बाद कौन आया? जहांगीर। जहांगीर झरोखा दर्शन पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, बल्कि इसने सोने की जंजीर टंगवा दी, न्याय की जंजीर। और शाहजहां ने कहा कि हम अब भाई मुमताज़ रही नहीं, अब रेलिंग पे आएँगे तो हमरा दोबारा याद आने लगेगा। <laughs> इसलिए झरोखा दर्शन को क्या करा दिया था? शांत, खत्म करा दिया था। आगे बढ़े। औरंगज़ेब अपने जीवन काल में ही किसे राजा नियुक्त कर दिया था? दारा शिकोह को। और दिल्ली का शासन किसके पास आ गया? दारा शिकोह। शाहजहां जब बीमार पड़ गया था तो इसके बेटे के बीच में क्या चालू हो गया? उत्तराधिकार का। औरंगज़ेब चाहता था हम शासन करें, और जबकि दारा शिकोह को क्या मिल चुकी थी? गद्दी। दारा शिकोह को क्या मिल चुकी थी? गद्दी। और शाहशुजा और मुराद क्या चाहते थे? हमको हमको क्या मिल जाए? राजा का पद मिल जाए। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्या मिल जाए? राजा का पद। अब इसमें जो युद्ध हुआ था उसका ट्रिक बताइए, क्या था ट्रिक?
हाँ? बागसा देव। क्या मिल गया? बागसा देव। ट्रिक का नाम क्या था? बागसा देव। बाग बाग से क्या होगा? बहादुरपुर का युद्ध। कौन सा? बहादुरपुर का युद्ध। इसका ट्रिक भी बताई थी बताए थे ना जी कल। आज उसी को थोड़ा आगे बढ़ा रहे थे। बाघ सा देव। बाघ सा देव। दो साल तक ये युद्ध चली थी। बाघ से क्या होता है? बहादुर, बहादुरपुर। ये बनारस के पास जगह है। घ से घरमट का युद्ध। घरमट का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, और उसके बाद देवरा देवरा का युद्ध। कौन सा युद्ध? देवरा का। ये दोनों युद्ध सोलह में हुआ है। कब हुआ है? सोलह ये तीन ठो, एक, दो, तीन। ये तीनों युद्ध कब हुआ है? सोलह पहला हम लोग देखते हैं कौन सा? बहादुर, बहादुरपुर का युद्ध, बहादुरपुर का युद्ध। फरवरी सोलह सोलह देखिए ध्यान से। इसमें क्या हुआ था? राजा कौन बना था? दारा। राजा कौन बना? दारा। तो दारा क्या बन गया था? राजा। दारा बना दारा सिको। दारा सिको बन गया राजा। लेकिन यहाँ ध्यान से समझिए, मुराद जो था शाह शुजा, ये बंगाल था। तो शाह शुजा जो था, वो बंगाल का क्या था? नवाब। औरंगज़ेब क्या था? दक्षिण भारत का नवाब। और मुराद जो था, मालवा के क्षेत्र का नवाब। और दारा सिको कहाँ था? दिल्ली। दारा सिको कहाँ था? दिल्ली। तो शाहजहां जब बीमार पड़ा तो उत्तराधिकारी किसे नियुक्त कर दिया? शाहजहां को। किसे नियुक्त किया? शाहजहां, सॉरी, दारा सिको। दारा सिको को। तो मुगल शासन किसके अंडर में आ गया? दारा सिको। दारा सिको। तो यहाँ पे बैठा था कौन सा? शाह शुजा। शाह शुजा बंगाल से अपनी सेना लेके चल दिया। बंगाल से क्या लिया? सेना लेकर चल दिया यहाँ पर। तो यहाँ था कौन? दारा सिको। दारा सिको का बेटा शाह सुलेमान। क्या नाम था? सुलेमान। दारा का बेटा का नाम क्या था? सुलेमान। इसने कहा कि हमारे अब्बू राजा बने हैं, तुम कहाँ आता? हम बनेंगे राजा। इसका बेटा क्या था? सुलेमान। तो बेटा सुलेमान ने किस पर आक्रमण कर दिया? शाह शुजा पर। शाह शुजा, शाह शुजा उसका क्या था? चाचा। शाह शुजा क्या था? चाचा। और शाह शुजा ने किसको हरा दिया? सॉरी, सुलेमान ने किसे हरा दिया? शाह शुजा। सुलेमान ने किसे हरा दिया? शाह शाह शुजा को। अब औरंगज़ेब और यहाँ पे ये कौन था? मुराद। औरंगज़ेब और मुराद क्या हो गए? एक। औरंगज़ेब और मुराद क्या हो गए? एक हो गए। और ये दोनों मिलकर किस पर आक्रमण कर दिए? दारा पर। किस युद्ध में? घरमट के युद्ध में। किस युद्ध में? घरमट के युद्ध। घरमट के युद्ध में कौन जीत गया? औरंगज़ेब। घरमट के युद्ध में कौन जीता? औरंगज़ेब। उसके बाद से दारा हार गया। दोबारा कौन सा युद्ध हुआ? सामूगढ़ का। सामूगढ़ के युद्ध में भी फिर कौन जीत गया? औरंगज़ेब। बार बार ये दारा सिको को क्या करता था? छोड़ देता था। क्या कर देता था? छोड़ देता था। और बार बार दारा सिको क्या करता था? विद्रोह कर देता था। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये जो दो युद्ध और हुए, कौन सा भाई? घरमट। घरमट का युद्ध ये हुआ अप्रैल में।
अप्रैल सोलह इसमें कौन जीत गया? औरंगज़ेब जीत गया। इसके बाद कौन सा हुआ? सामूगढ़ का युद्ध। सामूगढ़ का युद्ध। ये हुआ मई छोड़िए जून। एक एक महीना गैप कर दीजिए। अंठावन। इसमें भी कौन जीत गया? औरंगज़ेब। दोबारा देखिए, समझिए यहाँ पर। दोबारा समझिए, मेरी ओर देखिए। दिल्ली में कौन बीमार पड़ा? दिल्ली में शाहजहां। और शाहजहां ने किसे सत्ता दे दिया? दारा। दारा को दिया। मुराद जो था, मालवा के क्षेत्र में था, मुराद। और शाहशुजा कहाँ था? शाहशुजा बंगाल। औरंगज़ेब कहाँ था? औरंगज़ेब दक्षिण भारत में था। यहाँ शासन कौन संभाल लिया? दारा। बीमार कौन पड़ा? शाहजहां बीमार पड़ा। शासन कौन संभाल लिया? दारा। विद्रोह सबसे पहले शाहशुजा ने किया। किसने किया? सासू। ये अपनी सेना लेके आगे बढ़ा। तो दारा ने किसे भेजा? अपने बेटा। किसे? सुलेमान। किसे भेजा? सुलेमान। किसे भेजा? सुलेमान। सुलेमान ने किसे हरा दिया? शाहशुजा। कौन से युद्ध में? बहादुरपुर का युद्ध। बहादुरपुर का युद्ध अंठावन, सोलह सौ अंठावन। इस युद्ध में एक भाई तो निपट गया यहाँ पर। अब दो ठो एक हो गए सब। कौन? मुराद और औरंगज़ेब। मुराद और औरंगज़ेब। और इन लोगों ने तीन बार आक्रमण किस पर किया? दारा पर। तीनों बार कौन जीता? औरंगज़ेब। भाई दोनों एक हो गए तो नेतृत्व कोई ना कोई तो करेगा ना। हाँ? कोई ना कोई करे। कौन कर रहा था? औरंगज़ेब। ये दोनों क्या हो गए? एक। और किस पर आक्रमण किए? दारा पर। दारा क्या हो गया? हार गया। फिर दो महीना बाद, देखिए हर दो महीना पर लड़ाई हो रहा है। दो महीना बाद फिर दारा कह रहा कि नहीं, हम शासन रहे। फिर ये दोनों मिलकर किसे हरा दिए? दारा को। किसे हरा दिए? दारा शिकोह को। किस युद्ध में? सामूगढ़ के युद्ध में। और यहीं पर औरंगज़ेब ने अपना राज्याभिषेक करा लिया। क्या करा दिया? राज्याभिषेक। और किसे बंदी बना लिया? शाहजहां को। शाहजहां को क्या बना दिया? बंदी बना दिया। शाहजहां को बंदी बना। एक साल बाद, कितने साल बाद? एक साल बाद इधर उधर से सेना वोना जुड़ा कर देवरा के युद्ध में। किसमें? देवराय के युद्ध में। कब हुआ ये? सोलह सौ उनसठ। सोलह सौ उनसठ में। दोबारा दारा क्या हो गया? विद्रोह कर दिया। अब की बात औरंगज़ेब ने अकेले किसे पकड़ा? दारा को। और दारा का क्या कर दिया? हत्या। और साथ में किसे भी मरवा दिया? मुराद को भी। कहा कि तुम भी कुछ न दिन बाद उठबे करेगा। और इधर कौन था? शाहशुजा। ये भी भाग गया था, पकड़ा गया। इधर आइए भैया जान, इधर आइए। शहादत मुबारक, जाओ छपाक। किसको मार दिया? तीनों को मार दिया। किसको मार दिया? तीनों को मार दिया। इस उत्तराधिकार के युद्ध में जहानारा किसके साथ थी? औरंगज़ेब। जहानारा औरंगज़ेब। औरंगज़ेब यहाँ मुगल सत्ता पर बैठ गया। किस पे बैठ गया? मुगल सत्ता। तो राज्याभिषेक कितनी बार कराया? दो बार। एक बार ये सामूगढ़ के युद्ध में इसे लगा कि अब तो हम पूरी तरह से जीत गए और दारा शिकोह क्या हो गया? भाग गया। लेकिन एक साल बाद फिर चल आया और देवरा के युद्ध में अब की बार उसको वो कंप्लीट फॉर्मेट मार दिया। किसको? दारा शिकोह को। देवरा की याद रहेगा, इस युद्ध को क्या कहा जाता है? उत्तराधिकार का युद्ध। कौन सा युद्ध? उत्तराधिकार का युद्ध। उत्तराधिकार के युद्ध में जहानारा किसके साथ थी?
इस युद्ध में कौन मारा गया? दारा। देखिए, दारा जो था ना, धार्मिक रूप से सहिष्णु था अकबर की तरह। दारा किसके तरह सहिष्णु था? अकबर की तरह। अकबर हिंदू मुस्लिम में भेदभाव नहीं करता था, दारा भी नहीं करता था। अकबर सब, सभी धर्मों की इज़्ज़त करता था, दारा भी करता था। इसलिए इतिहासकार लेन पुल ने दारा शिकोह को लघु अकबर कहा है। छोटा अकबर। छोटा अकबर इसलिए कहा कि बेचारा शासन कहाँ किया? हाँ लेन पुल इतिहासकार है। हाँ तो भाई हुमायूं ई करा सर, लेन पुलवा मरता नहीं था क्या? सबके बारे में कुछ ना कुछ लिख देता था हुमायूं के बारे में। हमको देखो, हम सबके बारे में पढ़ाते हैं कि नहीं? वैसे ही लेन पुल भी एक प्रोफेसर था, वो पढ़ाता था। उस समय जनरल कंपटीशन नहीं थी, लोग कहते थे पगला ही क्या पढ़ाता है हुमायूं बार बार तो दुका दुका बोलते रहता है। बाद में पता चला अरे तो सिलेबस का हिस्सा है तो फ़ेमस हो गया वही। समझ रहा है? इसको लग रहा है कि मुगले में मुगले दरबार में था कौन? <laughs> लेन पुल। कह रहे कि सर ये मरता नहीं था क्या? सबके बारे में कुछ ना कुछ लिख दिया। समझ में आया? बताइए, लघु अकबर किसे कहा जाता है? दारा सिंह। लघु अकबर? अब शासन संभालने के लिए कौन रेडी है? औरंगज़ेब। कौन रेडी है? औरंगज़ेब। किसी को कोई दिक्कत? शाहजहां के जीवन काल में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ या मरने के बाद? है, जीवन काल में ही। शाहजहां बीमार पड़ा तो अफवाह क्या हो गया? मर गया। क्या हो गया? मर गया। शाहजहां ने अपने जीवन काल में ही उत्तराधिकारी किसे बना दिया था? दारा शिकोह को। किसे बना दिया? दारा। तो दिल्ली का सत्ता किसके पास आ गया? दर। इसका सबसे पहले विरोध कहाँ के नवाब ने किया? बंगाल। बंगाल के नवाब शाह सूजा। शाह सूजा के विद्रोह को दबाने के लिए दारा ने अपने बेटा सुलेमान कहाँ भेजा? बनारस के बहादुरपुर। बहादुरपुर में इसने किसको हरा दिया? शाह सूजा। इसके बाद मुराद और औरंगज़ेब एक हो गए। और कितनी बार आक्रमण किए? तीन बार। कितनी बार? तीन। घरमट के युद्ध में कौन हारा? दारा सिंह। सामूगढ़ के युद्ध में दारा सिंह को हारा और भाग गया। और औरंगज़ेब ने क्या किया? राज्याभिषेक करा दिया। लेकिन उस ससुरा एक साल बाद फिर आया। तो अगली बार देवराय के युद्ध में औरंगज़ेब ने उसे हराया, मारा और अपने बाकी भाइयों को भी क्या कर दिया? मार और दिया। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बाकी भाइयों को भी मार दिया। और राज्याभिषेक कितनी बार कराया? अड़ियल टाइप का था कौन? औरंगज़ेब। बेचारी जहानारा को वो कहबो नहीं करती थी, हमरा बियाह हुआ होगा कि ना होगा? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? उसको न तो ओकरो मार देता। हाँ? जहानारा कुंवारी रह गई थी। जहानारा करम फोर थी। जहानारा कुंवारी थी, सोई थी, महल में आग लग गया, जल के मर गई। दो गो है मोती मस्जिद, आगे पढ़ाएँगे, आगरा में भी है, दिल्ली में भी है। एगो औरंगज़ेब बनवाया, एगो शाहजहां बनवाया है।
हाँ हाँ वो जब औरंगज़ेब आएँगे तो मोती मस्जिद बताएँगे। दू है ना तो कंफ्यूजन हो जाता है दूगो में। किसी को कोई दिक्कत है? दारा की तुलना किससे की जाती है? दारा की तुलना अकबर से किया जाता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं? उत्तराधिकार का युद्ध उत्तराधिकार का जब वो युद्ध हो रहा था तो उस समय जहानारा किसके साथ थी? हाँ? औरंगज़ेब के साथ में थी। औरंगज़ेब अब क्या बन गया? सत्ता। और भारत में एक अजीब सा माहौल चालू हो गया। उसने मतलब हिंदू मुस्लिम में एकदम सबसे मैक्सिमम भेदभाव कर दिया। एकदम मैक्सिमम भेदभाव किसने कर दिया? औरंगज़ेब ने। ये सबसे गलत है। आप अपने जगह पे रहिएगा तो ठीक है, जहाँ तक आप आप पावर में है, जैसे तालिबान अभी अफ़गानिस्तान में पावर में है, तुम अत्याचार कर लो, कोई नहीं कुछ कर सकता। लेकिन जहाँ तुम्हारे जैसे लोगों की संख्या कम होगी, वहाँ वो भी लात खाएँगे। तालिबान वालों ने जो बौद्ध लोगों को अफ़गानिस्तान में मारा था, महात्मा बुद्ध की मूर्ति तोड़ी थी, उन्हीं तालिबानियों की गलती का खामियाजा म्यांमार में रोहिंग्यों को भुगतना पड़ा। भुगतना पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा? अब उस अफ़गानिस्तान में बैठ के कश्मीरियों की बात कर रहा है। तो भुगतेगा कौन? कश्मीरी। और इन लोग को भी बुद्धि नहीं आ रहा है कश्मीरियों को कि भाई हम अपना सुख दुख खुद से डिसाइड करेंगे। हम अपाहिज नहीं जो तालिबान का बैसाखी की ज़रूरत है। इन लोग को भी बोलना चाहिए। कल को तालिबान कहता है कि हम खान सर को कुछ ना होने देंगे। जब तक तालिबान है, खान सर को कुछ नहीं हो सकता। बदनाम कौन होगा? खान सर। तो खान सर को तो बुद्धि है ना कि हम जान जाएँगे कि तुम हमारा साथ नहीं दे रहा है, तुम हमको बर्बाद कर रहा है, हम तुरंत गरियाना चालू करेंगे। समझ में आ गया? तो बाकी लोग हमारा साथ देगा लोग साथ देगा। समझ में? अजीब हाल है। सबको जितना गलत लोग अगर आपके साथ हैं तो वो आपके लिए दीमक का काम करते हैं। धीरे धीरे बर्बाद कर देते ये सब गलत हो जाता। तो औरंगज़ेब ने ऐसा बहुत सारे गलत गलत काम किए थे। आगे का क्लास में हम औरंगज़ेब की चर्चा करेंगे। चलिए।